दिल्ली स्थित Vishwa Yuvak kendra ने लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल पर एक सेमिनार का आयोजन किया। इस अवसर पर rajya sabha सदस्य माननीय श्री K C Tyagi ने अपने विचार रखे। प्रस्तुत है इसके मुख्य अंश।
तो मैं कहना चाहता हूं कि आज़ादी की लड़ाई के आंदोलन में किसानों की क्या भूमिका होगी पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड में भी, उसको जितना खूबसूरत और बेहतरीन तरीके से Sardar Patel ने विकसित किया है, लिखा है, प्रचारित किया है, वैसा कोई दूसरा उदाहरण इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में नहीं मिलता। अंग्रेज हर साल गोलमेज सम्मेलन करते हैं या अपने मातहत जो राजे रजवाड़े हैं उनको इकट्ठा करते हैं, तो वहाँ सबके परिचय होते हैं। ऐसे ही एक बार गोलमेज सम्मेलन लंदन में होता है, तो भारत से जाते हैं कि मैं राजा बीकानेर हूँ, मैं वहाँ की जनता का प्रतिनिधि हूँ, <coughs> मैं राजा जूनागढ़ हूँ, मैं राजा बीकानेर हूँ, मैं राजा छतारी हूँ, मैं नवाब अलीगढ़ हूँ। सिर्फ एक व्यक्ति है जो कहता है कि I am M K Gandhi, I have come here on behalf of the Indian nation. मैं महात्मा गांधी हूँ, मोहनदास करमचंद हूँ, जो भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए, तो जो भारत शब्द है, इंडियन नेशन शब्द है, ये पहली बार गांधी जी लेकर आते हैं। और इस इंडियन नेशन को यूनाइट अगर कोई आदमी करता है, उसका नाम है Sardar Patel. सारी रियासतों को, एक राजा का इसमें जिक्र नहीं करूंगा तो ये श्रद्धांजलि मेरी उनके लिए पूरी नहीं होगी। त्रिवनकोर रियासत है वहां पे केरला में, उसके दीवान हैं सीपी रामास्वामी अय्यर, जिन्होंने भारत के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, स्वतंत्र राज घोषित कर दिया कि आज से भारत आज़ाद हो गया और मेरा राज अलग हो गया। तो उन्होंने कहा है कि दोस्त विहीन से दोस्ती करना मेरे स्वभाव में है। I am quoting Sardar Patel. आपने अपनी इच्छा से अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर लिया है, परंतु मुझे खुशी होगी यदि आप कल मेरे यहाँ लंच के लिए पधारें। और कहने की आवश्यकता नहीं कि लंच के बाद पधारने के बाद वो भारत में विलय की घोषणा करके चले जाते हैं। ऐसी 300 कुछ रियासत है और ये मामूली काम नहीं था। उसमें उन्होंने धमकाया भी है, उन्होंने उसमें समझाया भी है, उन्होंने उसमें इन्वेजन भी किया है, सारे काम के। लेकिन आ, कोई अच्छा खराब शब्द नहीं मैं कहना चाहता, लेकिन ये जो राजे रजवाड़े और नवाब साहब थे, इनकी समांतर हुकूमत थी और उसका चस्का इनको ऐसा पड़ा हुआ था, सारी जमीन जायदाद धन दौलत आभूषण सब राजे महाराजे और नवाबों के यहाँ था। तो उस उस वैभव को वो छोड़ना नहीं चाहते थे। अगर Sardar Patel का डंडा नहीं होता तो भारत जैसा आज है वैसा मानचित्र देखने को नहीं मिलता। सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन उनका ये भी है। उनकी व्याख्या कई तरीके से होती है, किसान नेता के रूप में होती है, एक कुशल प्रशासक के रूप में होती है। मुझे उनकी कोरस्पॉन्डेंस पढ़ने का भी सौभाग्य प्राप्त है, जिसमें कड़े फैसले लेने के लिए वो प्रसिद्ध हैं। लेकिन गांधी के प्रति जो उनका अटूट स्नेह और आदर भाव है, जिस दिन गांधी जी की हत्या होती है उससे दो या तीन दिन पहले, तीन दिन पहले वो जाते हैं। गांधी जी अपने किस्म के अनूठे व्यक्ति हैं, उनको हम भी परिभाषित नहीं कर पाते। वो कहते हैं कि जो ये पाकिस्तान जो लोग गए हैं उन्होंने गलती की, और अब मैं पाकिस्तान वालों को समझाऊंगा जा कर के कि तुम बेवकूफ़ लोग क्यों वहाँ चले, और अपने इरादे की घोषणा वो Sardar Patel से करते हैं। जिस दिन उनकी हत्या होती है तीस जनवरी को, तो वो दो, दो फरवरी को वो पाकिस्तान जाने वाले, ये कम लोगों की जानकारी। और तीस जनवरी को उनको हत्या होती है, छब्बीस से सत्ताईस जनवरी को Sardar Patel उनके पास आते हैं कि आप पर दो बार प्रहार हो चुका है, कुछ लोग आपकी जान लेना चाहते हैं, इसलिए हम पुलिस का घेरा यहाँ पर बैठाएंगे और तलाशी होगी। तो गांधी जी कहते हैं मैं तुम्हारे इस निर्णय के खिलाफ भी भूख हड़ताल पर बैठूंगा। महात्मा गांधी ऐसे विचारों के हैं कि उनके विचार सुनने के लिए उनका शाम को बिरला हाउस बाजू में बच्चे चाहें तो वहाँ जाके देख सकते हैं, और ऐसी जगहों को भी जाना चाहिए। उनके साथ अगर शिक्षक आए हैं तो मेरा उनसे आग्रह होगा कि तीस जनवरी मार्ग पर जहाँ गांधी जी को गोली लगी थी, वो सारी उनकी स्मृतियाँ और सारे चिन्ह वहाँ पर चिन्हित हैं, ऐसी जगहों पर जाकर के देखना भी चाहिए। तो गांधी जी अपना, उनका इतना अटल विश्वास है कि वो मना कर देते हैं कि मुझे किसी सुरक्षा घेरे की आवश्यकता नहीं है, और दो दिन बाद ही उनकी हत्या हो जाती है, मुकदमा चलता है वगैरह वगैरह। वो लंबी कहानी है, उसके विस्तार में मैं नहीं जाना चाहता। मैं इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जिस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बनते हैं, मैं उनके चयन को लेकर के भी कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन जितने कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री हैं उस समय, जितने प्रदेशों के अध्यक्ष हैं उस समय, सब एक मत से चाहते हैं कि Sardar Patel प्रधानमंत्री बने। गांधी जी का आग्रह है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नेहरू जी का ज़्यादा एक्सपोजर भी है, उतना सही बात है Sardar Patel का नहीं है, लेकिन Sardar Patel की जो ज़मीन पर पकड़ है वो गांधी के बाद किसी की नहीं। देश आज़ाद हो जाता है, सोमनाथ का ध्वस्त मंदिर है, उसको gujarat की सरकार चाहती है कि सरकारी मदद से उस मंदिर का पुनरुद्धार किया जाए। Sardar Patel चिट्ठी लिखते हैं, फिर बाद में बात करते हैं कि नहीं, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा बनाना सरकारों के काम नहीं है, ट्रस्ट बनाइए Sardar Patel कहते हैं, और सब लोगों से पैसे लीजिए। कुछ लोगों को मैं भी कहूँगा कि उदारता से दान करें और उस ट्रस्ट के जरिए सोमनाथ के मंदिर का जीर्णोद्धार कीजिए। तो एक प्रखर राष्ट्रवादी होने के बावजूद भी सत्ता को किस तरह से धर्म से और इस विवाद से दूर रखना चाहिए, ये भी हमें Sardar Patel के जरिए देखने को मिलता है। आज जब परिवारवाद, जातिवाद, सांप्रदायिकतावाद और पता नहीं कितनी कितनी बीमारियां समाज में हो गई हैं, ना उन्होंने तो अपने किसी पुत्र और पुत्री को आगे बढ़ाया। बहत्तर या चौहत्तर का कोई समय मुझे याद है, उनकी बेटी थी शायद rajya sabha में एमपी थी, और विट्ठल भाई पटेल हाउस में हम भी रहते थे, और किसी ने बताया कि Sardar Patel की बेटी है। तो लगता ही नहीं था कि Sardar Patel जैसा विशाल व्यक्तित्व का मालिक उनकी बेटी यहाँ पर इस साधारण स्थिति में होंगी। तो ये तो आज़ादी के बाद की जो बीमारियाँ हम लोगों में, ख़ास तौर से जो पॉलिटिकल लोग हैं उनके अंदर फैली, उसका ये भौंडा प्रदर्शन है। तो फिर राजे रजवाड़े क्यों हम लोगों ने छोड़े थे? तो मैं ये जो नौजवान बैठे हैं बच्चे, इनसे मैं कहना चाहता हूँ कि लोकतंत्र की इच्छा क्यों पैदा हुई, लोकतंत्र की जरूरत क्यों पैदा हुई। राजे रजवाड़े और महाराजा और नवाब साहब के हाथ में देश का और प्रदेश के संचालन हुआ करते थे। राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा, बादशाह का बेटा बादशाह, बादशाह का बेटा बादशाह। तो ये अवधारणा पैदा हुई कि राजा का बेटा अगर गलत हो जाए तब क्या होगा। तो यही भारत में नहीं, विदेशों के अंदर भी, यूरोप में भी ऊंचे पैमाने पर संघर्ष हुए। नहीं, जनता को अपनी मर्जी का राजा चुनने का अधिकार होना चाहिए। तो अब जो लोकतंत्र की मूल अवधारणा थी, अब तो इस युग में उसी पे प्रहार हो रहे हैं। नेता को नींद नहीं आए, उसके बेटा जब तक एमएलए एमपी ना बने उसके जिंदा रहते हुए। अब आप देख ही रहे होंगे कि जो परिवारवाद का नंगा नाच है, जो जातिवाद का नंगा नाच है। तो मैं, मेरा अंश कहने का यह है कि जिन मूल्यों के लिए, जिन सिद्धांतों के लिए, जिन उसूलों के लिए Sardar Patel भारत का एकीकरण किया, आज़ादी का संग्राम लड़ा, वो सारी धारा अब नए तरीके से खराब होती जा रही है। इसलिए नई पीढ़ी के लोगों को Sardar Patel की जानकारियां और भी स्पष्ट होने की आवश्यकता है।
<clears throat> मैं आयोजकों का धन्यवाद करना चाहता हूं कि इस शुभ अवसर पर उन्होंने मुझको भी अपने बीच में बुलाया और Sardar Patel का व्यक्तित्व और कृतित्व मेरे अध्ययन का भी केंद्र है और मैं राजनीति में उनके विचारों पर कुछ समय तक चलूं, कुछ हद तक चलूं, ये मेरी इच्छा अभिलाषा भी है। और जो नई पीढ़ी के बच्चे बच्चियां हैं वो अपने सभी महापुरुषों के, अब 23 मार्च है, आज 21 है, परसों सरदार भगत सिंह की शहादत का दिन है। तो मैं एक बार लाहौर भी गया उस जेल में। बच्चों, आप कल्पना कर सकते हो कि 23 साल की उम्र में सरदार भगत सिंह को फांसी हो गई थी और उससे पहले आधा दर्जन पुस्तकें वो लिख चुके थे। और सरदार भगत सिंह कोई आतंकवादी नहीं थे। मैं rajya sabha में भी एक बार सवाल उठाया, वो क्रांतिकारी थे। जब वो बम फेंकते हैं Parliament के अंदर तो निशाना ऐसा बना के फेंकते हैं, एक तो बम ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सब लोग मर जाएंगे। बाद में उन्होंने लिखा है फिलोसफी ऑफ the बम में कि ये बम किसी को नुकसान करने के लिए नहीं, ये बहरे लोगों को कान खोलने के लिए ये मैं छोड़ रहा हूं इसको। और एक पंपलेट भी लिखते हैं the philosophy of the bomb. और इतनी कम उम्र में, और मैं भूलता नहीं हूं, एक अपने मित्र को चिट्ठी लिखते हैं फांसी से कुछ दिन पहले कि मैं चाहता हूं कि मेरी फांसी लगने का दिन, मेरी मृत्यु का दिन और करीब आ जाए। फिर दोबारा लिखते हैं वो, मैं भारत की क्रांति का प्रतीक बन चुका हूं और एक इंसान होने के नाते मैं किसी इंसानी कमजोरी का शिकार बन सकता हूं और अगर ऐसा हुआ तो भारत की जो क्रांति है वो धूमिल हो जाएगी, इसलिए मैं चाहता हूं मैं जल्दी मरूं। क्योंकि जब लॉर्ड इरविन यहां पर आते हैं तो कुछ लोग लॉर्ड इरविन गांधी पैक्ट के दौरान भगत सिंह की माफ़ी हो जाए ऐसा प्रयास करते हैं, जिसमें उसके माँ-बाप भी शामिल हैं, जो कोई बुरी बात नहीं है। हर आदमी को, हर माँ को, हर बाप को अपने बच्चे को सुरक्षित देखने की इच्छा है। वो भगत सिंह से मिलने जाते हैं कि तुम्हें बेटे कुछ नहीं करना। वो जानते हैं भगत सिंह के बारे में कि जनूनी आदमी है ये, कि तुम्हें बेटे कुछ नहीं करना, खाली तुम्हें हाना नहीं कुछ करना, बस बाकी सब हम करा लेंगे। तो ये लगभग तय हो जाता है कि भगत सिंह अगर प्रतिकार नहीं करेंगे तो भगत सिंह की फांसी माफ हो जाएगी। तो वो अपने माँ-बाप से बहुत विनम्रपूर्वक कहते हैं कि अगर आपने ऐसा किया तो फिर मुझे ऐसा कहने के लिए मजबूर होना पड़ेगा कि मैं बगैर माँ-बाप के हूँ, मेरे माँ-बाप नहीं। तो इतने प्रखर प्रबल इरादों के साथ हमारे आज़ादी का संग्राम लड़ा गया और अब सब चीज़ें रस्म अदायगी हो गई। ये तिरंगा झंडा है जिसके घर में होता था उसके घर की कुड़की होती थी, पुलिस पिटाई करती थी। अब उस तिरंगे के लिए भी स्नेह भाव और आदर नहीं बचा।
जेल जाते थे, कोड़े लगते थे, पूरा जिस्म लाल लाल हो जाता था, खाल उतर आती थी कोड़े लगते लगते। मैंने कई बुजुर्गों के अपने बचपन के दिनों में देखे हैं। अब उस ध्वज के लिए भी, अब उस स्वतंत्रता के लिए भी, अब उस संविधान के लिए भी नए तरीके से हमें संघर्ष करना पड़ता है, जो बहुत अफसोसजनक है। <clears throat> लेकिन मैं अपने प्यारे बच्चों से कहना चाहूँगा कि आज़ादी ये बहुत मुश्किल से मिली। हमारे कई पुरखे इसमें शहीद हुए, कई को जवानी नहीं चढ़ी, कई जला वतन हुए, लाखों लोग बेघर बेरोजगार हुए, तब जाकर के ये आज़ादी मिली। इस पर कोई खतरा ना आए, इस पर कोई संकट ना आए, इसलिए आप भी मजबूत मन के बनो और अपने आसपास के लोगों को भी मजबूत बना के रखो, ताकि भारत माता की जो मुश्किल से जंजीरों से मुक्ति हुई है, फिर कोई ऐसा दिन ना आए कि भारत माता को दोबारा गुलाम होना पड़े। सबका बहुत बहुत धन्यवाद।